हेलो जीनियस पीपल्स, वेलकम टू एजुमित्रा, तो आज के इस लेक्ट्र में हम मिलका समझने जा रहा है, क्लासिक सोसन साइज हिस्ट्री के बुक, आवर पास्ट के सेगंड चैप्टर को, जिसका नाम है, अन दा ट्रेल अप दे अर्लियस पीपल, तो पहले चैप्टर मे पुडाने लोगों के बारे में, उनके रहां सान के बारे में, वो कैसे खाते थे, कैसे पीते थे, और मिलियांस अफ ये पहले लोग कैसे रहते थे, तो चलिए, शुरू करते हैं, तो अगर अगर आपना चैनल पर नए है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजा, बेल तो हमारे जो human है हमारा life धीरे धीरे क्या होता है evolve होते जाता है यानि धीरे धीरे change होते जाता है उसके evolution होते रहता है और millions of years यानि लाखों साल जायता होता है डेली बाय धीली हमारा life धीरे धीरे और अच्छा और standard living जा रहते है जा रहा है at early stages पहले क्या होते थे men were hunters and food gatherers इंसान क्या होते थे सिर्फ उनका एक ही क्याम रहता था वह हंट करे animals को अपना food कठा कर सके यानि पहले food ही था जो मस्च था यानि लोगों के लिए खाना सबसे जरूरी चीज था वह क्या करते थे इसलिए white elements को मारते थे codfish को मारते थे और get fruits and nuts and seeds वह क्या करते थे जानवरों को मारते थे मचलिया पकड़ते थे और उसके सासाथ फल इखटा करते थे या बीज इखटा करते थे जिससे बीज से वह नया cultivation कर सके और फल फुल जिसको वह खाकर रह सके और meats वगयरा तो पहले के लोग को आप कर सकते कि एक ही motive था वह था खाना खाना यानि food आज के life में बहुत सारा change आ गया आज लोग proper job करते हैं proper घर में रहना चाहते हैं बहुत सारी needs को पूरा करना चाहते हैं उसके साथ सारी अपने passion को पूरा करना चाहते हैं वगयरा वगयरा लेकिन एक बात आप कर सकते हो कि food आज भी हो गया है आज की life में food के साथ साथ लोग standard of living भी चाहते हैं यानि अच्छी तरह से रहना तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज देखेंगे इसका first topic को तो अगर आपने इस chapter का इस book का और past के first chapter को नहीं देखा है जिसमें हमने when where how के बारे में बात किया था तो जाकर आप कर सकते हैं तो मैं आपको एस बीडियो को देखने के बाद आप इस chapter का complete understanding हो जाएगा चलिए first topic को देखते हैं why did the earliest people lead a nomadic life तो एक question पूछा गया basically जो पहले के लोग ले होते थे वो एक nomadic life क्यों जीते थे तो मैंने nomadic क्या होता है first chapter में आपको बताया था तो एक बार फिर से बता देता हूं nomadic मतलब होता है वैसे लोग जो इदे उदर घूमते रहते हैं घूमक कर लोग यानि बन जारे लोग जिन पहले नहीं रहा पाते गें कियों कि सक्षकर करतना रिशुर्सन हीं उसे अनिमय को ये भूद करने का कोई तरीका तो नहीं था प्लान्स सपोश क्यों कहीं हैं अगर आपको नहीं पता होगों को कई इसे लिए जानवरों को भी खाना की जुरत होती है इसलिए जानवरों को भी अपना सिकार पकाने के लिए एक जगह से दूसरे जगह जाना पर्दा था सपोज कर विर्व कोई जानवरों के जानवरों या भी जानवर जाएं मिले फूक्त पूखा तो नहीं मरेगा जानवरों करना तो, कि जानवरों यहां. फुरूट्स और अनिमल्स पेही तो जिंदा रहते थे अधू इससे में ज्यादा मात्रा में नहीं थे तो में तो भाल भा था उसका अनिमल शायर प्लांस बेर दिफेंट फूट्स इन डिफेंट सिजन सो प्लांस क्या करते हैं हले कलेकल के सीजन में देते हैं हमारा बिहार हमारा औरेंज्टन में होगा वैसे ही साफ्र – केरला उजा ह 설명 रह presents भाइब से क्वाल जगह तो इसलिए कि यह करना परता था एक जगह से दूसे जगह से जगह प्रिख करना परता नज घ्रएक कना परता था नwnież में जड़ाना परता जाएंगे तो इसलिए लोग वहां नॉमाइडिक लाइफ जीते थे तो यह इसका थर्ड रीजन है फोर्थ रीजन क्या है पीपल है टुमूब वेरेवर वाटर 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 यानि पानी बहुत बरा कमी बहुत बाइदा नेसिसिटी था वैसे वाटर तो आज भी नेसिसिट लोगों को जानवारों को माना था तो इसलिए उनकों की जुरत थी लेकिन पहले आयरं श्री अगएड़ा तो मेचल थे नहीं पहले क्या थे पत्थरों से लोग अपना तो बनाते थे लोग को इसलिए भी एक जग़ता से दूसरे जग़ागा जाना परता था कि अच्छे आ क्यों होते हैं नेसे ऍचा हतीहार बना सके गार काइसानी से 7 और पर एा कि यह पांच वैंडि Hub saint City दिए गां जिसे पहलת को लोग नोमाडिक क्यों होटे थे पो नेक्स दियागे हैं हाव डूवीू अबडरी पीपल यहां उने तो यह देखा है कि पहले के लोग पीपल के बारे में जानते कैसे हैं तो इसके फर्स चाप्र में पात किया कि हिस्ट्री के जानने वाले लोग दो टाइप के होते हैं पहला होता है आर्कियोलोजिस्ट दूसरा हिस्टोरियन तो आर्कियोलोजिस्ट जो होते हैं वह फाइंड करते हैं सेवरल टूस के बारे में आज मैंने निन ब्राइस को महाँ तो निन आज निन उटीद के ब्राइस आज जब दूचीं तो परहलों क्या करते थे कि उसका यूज मीट को कटने के लिए या फलो को या फ्रूट को चॉप करने के लिए तुक्रे टुक्रे में बातने के लिए और आसानी से खाने के लिए करते थे तो फोर्थ प्वाइट इस सम्टूस में अटाच्ज तो थे हैंडल सब्वोन और वूड इन अडर तो में प्रूट परहलों क्या करते थे कि इसमाल टूल ले ले थे सब्वोज उन्होंने ऐसा टूले लिया कोई और वूडन हैंडल से अटाच कर देते थे ताकि वह इसे अनि पता लगा लिए हैं और वूड का यूज एक और होता है तूल वाला ने की अवा वह क्या है फायर वूड उड से लोग आग भी जलाते थे और उड्स वगरा से लोग पहले स्प्रेश और आरो भी बनाते थे तीर वगरा पहले तो आज क्या होता था कि तीर जब आप जो पर्लीव होते थे लेकिन जब हम एंसियंट भी हो सकता था पूरा पूरा हमारा मेचल का नहीं होता होताथ यह हमारे सथे अर्श पीपल के बारे में जान सकताए से देनाम नेक्स टॉप इसी वियर डिद अर्ली मन लेव हमने यह देखा कि वह नॉमाड क्यों होते थे फिर हमने उनके बारे में और बात की फिर अब हम जानेंगे कि अर्ली मन रहते कहां थे उनका ठीकाना है कहां तो पहला दिया हुए कि वह पानी के पास रहते थे जैसा कि हमको पता है क्योंकि पानी के पास रह chancellor पहले बहुत बारा नेसिश्टरी था ना तुह थे न नाट उड ज्यू सह थे नाटू जैने हैं यह एक जारफ एखर मेरा कि रहते और प्राब्त ने के लिए तो पहले कि लोग बेसे लिए क्या क्या कि थे लेगए बान से क्या में तरह से लु़ी उसका पास रहते से यासा कि या की हने फ़र्स्ट चाप्टर में देखा था देख वह लिए असानी हो पाकी और जम्म हो पेदगेशYes ब मतने में असानी हैं जहां कुछ का प्रडक्शन होता है तो पहले क्या होता था तून से हुआ तो उनके लिए उनका सबॉप सक्त अ करुए फायर शेकर्ट का वे Kathy साइट्सैट्स फंद kutना उस प्रॉक्वित रहते हिवेश цент इमेक बार उनसे भर मांथ भळ शाहर टूल बनाओ सब्सक्राइब करते हैं मंधुझें सब्सक्राइब जिया स्क्राइब बाद लोग बाक्तों पूंकी आद्यू सब्सक्राइब नकीटमाइब करते हैं थे। तो इसलिए अंप Like thats with home वां उसको है उपको क्लियर हो गया होगा हमारा नेक्स टॉपिक है Stone Age जिस को हम पार्षान युग के नाम से जानते हैं तो scholarships नाम से जानते हैं तो Stone Yue का है याई पार्सान युग काहस इस्टोन अचिंग से भी देख लेते हैं geworden mostly would you know about we were that when we had our goal direct towards a while using stone tools , we use station वर्ड किया है, एक है new stone age, एक है middle, एक है old, so old stone को old stone age को हम क्या बोलते है, paliholetic, paliholetic या old stone age, फिर आता है हमारा mesolithic या middle stone age, फिर आता है हमारा neolithic या new stone age, नियो का मतलब होगा new, meso means middle, and pala means primary, यानि पुराना, तो इसे हमने देखा कि 3 types of age हुए है, one is old stone, second is middle stone age, and third is new stone age, then our next topic comes, making stone tools, and पहले के लोग कैसे stone से अपना tools बनाते था, वो क्या-जा techniques यूज करते था, क्या-क्या equipment यूज करते था, बगारा बगारा, so stone tools were made using two techniques, इसके लिए two techniques होते था, पहला दिया है, stone and stone and pressure flacking, पहला था, पत्थर पर पत्थर रखके, यानि भारी पत्थर से कम्जोर पत्थर को तोर कर दो जा था, प्रेशर flacking, या बहु जादा प्रेशर देके, दबाव देते हुए हो पत्थर को अपने मन चाय सेप में तोर कर, तो second point is, in stone on stone technique, the pebbles from which the required tool was to be made was held in one hand and another stone which used as a hammer were held in the other hand, the stone, the second stone was used to strike of flags from the first till the required safe was obtained, तो वह क्या करते थे कि एक पत्थर लेते थे और दूसरा पत्थर को basically hammer के रूप में use करते थे, और इससे वह तब तक इस पर मारते थे, तब तक इसको beat करते थे, तब तक इसका safe required जैसा मन चाहिए वैसा नहीं आ जाता हो, और finally जब यह process complete हो जात हो जाते थे, आगे दिया हुए हमने यहां देखा, stone on stone, यह हमारा first technique है, stone on stone, फिर हम देखेंगे यह second technique जो है pressure flacking, तो pressure flacking क्या technique है, the core stone from which the tool was to be made, यानि core stone मतलब वैसा stone जिसे हम tool बनाने वाले हैं, उसको क्या किया जाता था, उसको hard surface के बीच में उपर रख दिया जाता था and the hammer stone was placed on the core of to remove the flag that could be saved into tools, suppose इसे कैसे किया जाता था, मैं आपको समझा देता हूँ, suppose हमने, क्या किया किया कि, hard surface ले ले लिया, उस पर एक पत्थर रख दिया, और उस पर क्या किया जाता था कि, hammer, hammery object लेका, उस पर side से, वार गिया जाता था, उसको break करने की, कोछिस की जात जाता था, जिस direction में इस पर मारा जाया, इसको चोट दिया जाया, और यह मन चाहा सेफ में convert हो जाता था, यहां हमने बात की दो techniques के बारे में, जो methods के बारे में, जिससे हम tools बना सकते हैं, तो यह humans नहीं, early man ने tool बना चुके हैं, तो अब नेक्स हमारा topic है, आग का आविशक आग की खोज, यानि man ने कब आग का discovery किया, तो इसे भी देख लेते हैं, man discovers fire, fire क्या हुआ कि हमारे जीवन का, हमारे world का सबसे बड़े discoveryों में से एक माना जाता है, तो over the period, उसी समय आदमी ने fire का बहुत सारे use भी सीख लिए, उस कैसे fire से light के source तक यूज कर सकते हैं, कैसे fire fire से light बना सकते हैं, कैसे उसके heat से मुडगा वगारा, यानि meat वगारा भी पका सकते हैं, meat, chicken वगारा पका सकते हैं, बहुत सारे animals को पका सकते हैं, और scare animals away, आप देखा होगा बहुत सारे cartoons या फिल्म में, जो हमारे हाथी, सेर वगारा, जो januas होते हो, fire से डढ़ कर भाग ज पता कर लिये थे, तो इसलिए fire को उस समय का सबसे बड़ा discovery में से एक माना जाता है, तो आगे है कि उसके बाद environment में change कैसे आया, क्योंकि आज हम वैसे तो है नहीं, जैसे early man होते थे, और agricultural development कैसे हुआ, यानि पहले लोग अपने हल का use करते थे, खुद चलाते थे, फिर दी दीर दीर अनिमल चलाने लगे लेकिन आज हमारे पस scientific tools हम practice वगरा का use करते हैं, तो यह सब change कैसे आया, तो change in climate, climate में change हुआ यह भी, इसमें change करने का बहुत बहुत बारा role play करता है, development of grassland and increasing grassland lead to the number of deer, उसके बास क्या होगा grassland increase होने लगा, suppose करो यह हमारा land है, अपने छोटे में कुछ cultivation किया है, तो दीरे दीरे यह cultivation expand होगा, दीरे दीरे और पूरा land तक फैलेगा, और दीरे दीरे जो animals होते है, suppose यह यह deer, तो दीरे दीरे यह भी multiply होंगे, एक से बहुत ज्यादा, इनके भी बच्चे बहुत सारे होंगे, और यह बहुत सारे बर जाएंगे, तो इसस लिए उनका number increase हो गया, तो इससे antipole, goat, sheep, cattle, etc, that is animal that survived on grass, तो ऐसा जानवर जो की गास पर survive करते हैं, उनका number इससे basically increase हो गया, तो हमने यहां देखा कि change in environment and agriculture development कैसे हुआ, तो इसका second point दिया हुए कि environmental change के कारण क्या हुआ, तो दिया हुए, people has the curiosity to know about the food habit and breeding season for such animals and began to follow them, उस समय जीनले का क्या है एपना बच्चों सटी में कि इक्ष्ञा जाएंगी की वह फुटम एपिर्ट के बारे में जाने किसके फुटम फजञाने कि और उसके breeding season ब्रीडिंग सीजन को इस सीजन को काते है illot Markoνα ऐस raising buffalo आपना बच्चों को जनम लग देता है, तो hea सिल्डिका की इसका पीछा कर रहे लगे उसके बारे में केस सड़ी उसके बारे में पढ़ाई करने लगे इससे किया हुए this helps people to think about the herding and rearing of such animals अब इनसान क्या हो चुका था कि जानवर के food habits की वो क्या खाते हैं कब बच्चे को जन देते हैं यह जान चुक है थे तो इससे उनको क्या हुआ फैटा हुआ उस चैनलर को पालने पोशने में और उसे एकनोमिकल अक्टिविटीस में यूज करने में और इसी से क्या बना फिसिंग एक बहुत बारा मिधर अक्टिविटी बना उस समय का लोग फ और इससे हमने देखा कि कैसे अनिमल्स का भी ब्रिध्धी होगा और अंग्लोस की कॉंचिटी भी इंग्रीज होगे और ग्रेंस भी हो पाए तो आगे दीए इस घ्रेंस वेंटेट्टेड ऑन मैन वूमें चिल्रें तो इससे क्या हुआ कि जो ग्रेंस उन सो उसका और प्रो डेवलोप इससे क्या हुआ अग्रिकल्चर बढ़ने लगा लोगों को मन में अग्रिकल्चर के प्रती थोड़ा प्रेम आया वह सोच दे लगई चिह लोग ने अब इंटरेस्ट लेना सुरू कर दिया और एक्रिकल्चर आज भी बहुत पाइम्प्लॉइमेंट देता है हमारे देश को नेक्स टॉपिक इस अर्ली रॉक पैंटिंग यानि पहले लोग रॉक पैंटिंग यानि पहले लोग रॉक पैंटिंग कैसे करते थे पहले जैसे कि मैंने आपको बताया था कि लोग कुछ भी याद करने के लिए पत्थर पर उसको अंकीत करते थे काफ करते थे तो पहले क्या इंदिया के अंदिया के मद्ध पादेशा साउधन उत्रपतेस। अंदिया कहा देखा जाते हैं निश्चित कल्चिर निश्चित आर्ट तो नहीं होता था। तो अरलिमान के मन में जो भाजन 않तां थी है विचार रहा था उसीको वह पत्तोरों पर चाप देते थे ख़र जसे उप करते थे इससे को पहले का हंट रहा था क्यों के लिश्माद सब्सकिügen सिर्टिए महणा थाओर Histi हम रीक स्थोय बाइय था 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 दाकर जेम पारण प्लैटू में इस प्लाटू हम आधेगे बात करेंगे ओक मेड़ाश्ता रहे श्यर के शव देजच के सब्स्कार प्लाटू में और अगराश्च्पन भी चिरकी कहा पेस्टी निवास हे जोकी महारास्ठ यгоराश्ड स्तित है तो यह बेसिकली डेकन के बारे में हमने छोटा सा नौलेज देखा नेक्स इज कुर्णूल इन अंध्रप्रदेश न हुस्त्यंगी इन करणाटका अगला हमारा टॉपिक है जो दूसरे जगों के बारे में जो कि कुर्णूल है जो कि आंध्रप्रदेश में और दूसरा है आंध्रप्रदेश न हुंगस के करणाटका तो रिवर लाइक कुदाबरी कृष्णा टापी द्रेंड इन तो कभी कभी क्या होता थे कि हमारे जो बहुत सारे नदिया दीरे दीर बढ़ने लगी गोदाबरी कृष्णा और ताप्ती जो थी तिरो ने इस सारे रिजन को ड्र चाह धिया तो बढ़ार inscenes तो अर फкусी मिल्ग ना धुब अर्प टेों रॉल्टे ह में बहुत सारे टूज थे जो खिस्टोर होते थे और वह क्या होते थे कि टेरें वह हैattend थे पाई और फो प्र तो घठास है आन्डी आज और लेंवाग की दो श्टोर्दियों के पास मैं कर सकते हैं कि खुदाई करनेसे या मॉन्यमेट्स के द्वारा पता करते हैं नवे स्टे के बारे में नवेस्टारी में पढ़ाई कर रहा थोड़ा करते हैं नुग कशक्राइक उटरी चर्ऽे पारे में ने दिए कैसे माधरे जानुगे pengarण बहुत सारे जानवरों के जैसे elephant और wild ox यानि बैलों या हाथियों के बड़े में the sites of hung xi वे habitation come factory sites हमने देखा था कि habitation come factory site क्या होता है habitation का मतलब होता है निवास यानि ऐसा जगह जहां को इंसान या कोई जानवर रहता है वह इसका habitat हुआ कम factory site यानि यह दो कामों के लिए यूज किया जाता था पहला है रहने के लिए दूसरा factory site यानि वह अपना stones से tools वगार भी बनाते थे क्योंकि उस site पर क्या होता था the evidences of magnetic tools have been found तो यून किसकी जो कि क्या है करनाटका में वहां आज भी हमने scientists sorry जो historians है उन्होंने पता लगाया जो architect logist है उन्होंने पता लगा कि वहां हमने क्या पाया कि वहां evidences पाया है किसकी stones की या early match के habitation की जाहां रहते थे जिसे वह पता लगा सके तो इसलिए this suggests that most of the tools found there were made from limestone limestone होता है बसकी एक पत्थर होता है जो हम आज घर में white washing के लिए यूज करते है यानि चुनना which was locally available limestone के बहुत सारे पहार होते हैं और इससे tools बनाना बहुत असानी होती है आज हम limestone का use आपको पता है किस लिए करते हैं limestone से आज हम चौक बनाने के लिए उसका use करते हैं हमने अभी देखा कुर्णोलिन आंधर प्रदेश के बारे में हुंगुस्की महराश्टा के बारे में अर्ली रोग पेंटिंग के बारे में और हमने यह देखा कि अर्ली मैंस दीरे-दीरे कैसे develop हुए हैं वो दीरे क्रॉप का खोज कि कैसे उन्होंने हंटिंग सीखा कैसे कैसे टूस बना सीखा वगरा वगरा और इससे हमने पता किया कि अर्ली मैंस का दीरे-दीरे कैसे विकास हुआ और आज वे कैसे सब बन सके तो होप आपको यह चैप्टर अच्छी तरह से समय में आ गया हो तो अगर आप इसको इस चैप इतना है मिलते हैं अगले लेक्षिया में किसी आज एजु के सिन लेटर टॉपिक के साथ तेल रेन स्टे क्रियेटिव कीप लर्निंग और मोस्ट फॉल है फ़न थैंक यू फॉर वचिंग सी यू अगेन बाब बाई